जैसा कि हमने जाना कि जैसा पृथ्वी हमारा प्लेनेट है, इसी तरह का एक और प्लेनेट हुआ करता था मेल्टेक। उसके बारे में मैं आपको पिछली कड़ियों में बता चुकी हूँ। लेकिन सीरियस आकाशगंगा में भी पृथ्वी जैसे ही बहुत से प्लेनेट हैं। वो भी तीसरी डायमेंशन के हैं। हमारी पृथ्वी भी तीसरी डायमेंशन की है, लेकिन इसके बावजूद वो हमसे बहुत आगे हैं। मतलब अगर हम टेक्नोलॉजी वाइज अपने आप को और उन्हें देखें तो हम अपने आप को बहुत, हम तो सोचेंगे कि हम तो जैसे कंपैरिजन करें तो हम तो जैसे पाषाण युग में हैं। हम बिल्कुल पुराने ज़माने में जी रहे हैं, वो हमसे बहुत आगे हैं। तो जैसे कि हमने जाना था कि किस तरीके से ये जो अलग अलग प्लेनेट हैं, इनके पास जो टेक्नोलॉजी है, इसके थ्रू ये हमारी जो पृथ्वी नाम का प्लेनेट है, वहाँ पर कभी कभार कुछ वक्त के लिए आते जाते हैं। तो इसी तरह से जो ये सीरियस आकाशगंगा के जिस प्लेनेट की बात कर रही हूँ, जो पृथ्वी जैसा था, वहाँ की जो विमान थे, वो भी धरती के दायरे में आए हैं। और चार्ली हिल्सन चार्ली हिल्सन एक अमेरिकी योद्धा हुआ करते थे, सैनिक, जो मतलब उनको युद्ध के बहुत अच्छे बड़े स्तर पर उन्होंने कार्य किया था और वहाँ के बहुत से एक्सपीरियंस, युद्ध के बहुत सारे एक्सपीरियंस उनके पास थे। तो उन्होंने ये दावा किया था कि उन्हें, अब आप सरल भाषा में कह लीजिए कि उन्हें इस इस तरह के जो दूसरे प्लेनेट के निवासी हैं, उन, उनके विमानों में अपहरण करके ले जाया गया है। रा से जब इस विषय में पूछा गया तो उन्होंने कहा कि हाँ, चार्ली हिल्सन जो बता रहे हैं वैसा हुआ है। और क्यों हुआ है? क्योंकि वो जो प्लेनेट है, वहाँ के जो निवासी हैं, जैसे हमें फ़िल्में देखना पसंद है, हम गाना सुनना पसंद करते हैं, फ़िल्में देखना पसंद करते हैं, जो उस प्लेनेट के निवासी हैं वो भी तीसरी डायमेंशन का है, पृथ्वी जैसा ही है। वहाँ के जो प्राणी हैं उनकी शक्ल सूरत भी पृथ्वी जैसी ही है, मतलब पृथ्वी जैसे प्राणियों जैसी ही है। तो वो चार्ली हिल्सन के अनुभवों को, जो युद्ध में उन्होंने अलग अलग तरह के अनुभव लिए थे, उन अनुभवों को जानना चाहते थे। उनको उन अनुभवों को जानना, उसको महसूस करना उनके लिए ऐसे था जैसे हम फ़िल्म देखते हैं, फ़िल्म को महसूस करते हैं। जैसे हम फ़िल्म देखते हैं, फ़िल्म का आनंद लेते हैं और कई बार अगर अच्छी फ़िल्म हो तो कुछ सीखते भी हैं। कुछ इसी तरह से वो जो सीरियस आकाशगंगा के प्लेनेट से आए हुए निवासी थे, उनके लिए जो चार्ली हिल्सन है उसकी भावनाओं को समझना, उसको महसूस करके देखना ऐसे था, मतलब वो उनके लिए एक सीखने की आनंददायक प्रक्रिया थी, जैसे हमारे लिए फ़िल्में देखना होती है। और चार्ली के युद्ध के अनुभवों को जानने और समझने के लिए ही उन्होंने चार्ली को वो अपने विमान में लेकर गए थे।
अब आप देखिए कि चाहे वो पृथ्वी जैसा प्लेनेट है, लेकिन फिर भी कितना आगे बढ़ चुका है। मतलब ये तीसरी डायमेंशन में भी आप मान लीजिए उसमें भी स्तर है तो वो शायद अपनी बिल्कुल अंतिम पायदान पर रहा है वो प्लेनेट। तो रा ने बताया कि जो वहाँ के प्राणी हैं, इसी तरह की कुछ जानकारी चार्ली द्वारा भी दी गई कि, कि वहाँ के जो प्राणी हैं उनकी शक्ल सूरत वैसे तो जैसे हम इंसानों की है वैसी ही है, लेकिन थोड़ा सा फ़र्क है। उनकी नाक थोड़ी सी चपटी है, उनकी आँखें जैसे सबके कलर आँखों के अलग अलग है, बहुत खूबसूरत है और बादाम जैसी आँखें हैं। उनके शरीर पर बाल बहुत बहुत कम है, बहुत ही कम। उनके होठ बिल्कुल लाल, जैसे छोटे बच्चे के पतले पतले छोटे छोटे होठ होते हैं, इस तरह के होठ हैं उनके। बाकी वो इंसानों जैसे ही हैं, देखने में कुछ बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं है। लेकिन जो उनमें विशेष बात है, वो ये कि वो आध्यात्मिक रूप से कह लीजिए आगे बढ़ चुके हैं और टेक्नोलॉजी वाइज भी आगे बढ़ चुके हैं। वो ये जानते हैं कि कुदरत ने, उस क्रिएटर ने इस हवा में सब कुछ दिया है, लेना हमने है। वो इस बात को समझ चुके हैं। यानी कि देखा जाए तो वो इस एक के ज्ञान को, उस क्रिएटर के रहस्यों को काफ़ी हद तक, काफ़ी हद तक समझ चुके हैं, उस पर काम कर रहे हैं। तो वो उनको, उनके कपड़े हमारी तरह नहीं होते, जैसे हमारे कपड़े सिलते हैं, बनते हैं, फिर हम बाज़ार से खरीदते हैं, हम पहनते हैं। वो वायु से ही, इस हवा से ही, वातावरण से ही, उनके कणों से ही अपने लिए स्वयं कपड़ा तैयार कर लेते हैं और वो कपड़ा उनका ऐसा होता है जैसे शरीर से बिल्कुल चिपका हुआ, बिल्कुल जैसे कपड़े के कण आके उनके शरीर से चिपक रहे हैं। इस तरह के उनके कपड़े होते हैं, बिल्कुल टाइट फिट कपड़े। और इसका निर्माण भी वो स्वयं करते हैं, इस, क्योंकि वो समझ चुके हैं कि क्रिएटर ने इस हवा में सब कुछ दिया है और कैसे प्राप्त करना है, इस विधि में वो धीरे धीरे करते करते पारंगत होते जा रहे हैं, सीखते जा रहे हैं, आगे बढ़ते जा रहे हैं। आगे रा ने बताया कि हर प्लेनेट जो वहाँ पर कण मौजूद होते हैं, वहाँ से बनते हैं। जैसे आप बने हैं, हम इंसान मिट्टी से, हवा से, पानी से बने हैं। तो इसी तरह से जो जिस प्लेनेट पर जो जिस तरह की ऊर्जा उपलब्ध है, वो उससे बनते हैं। उन्होंने रा ने अपने बारे में भी बताया कि जो हमारा जो व्यक्तित्व है, हम जो बने हैं, हम रोशनी के बने हैं। अब तो रा मानव का रूप धारण करके हमारे बीच में नहीं आते हैं, लेकिन पहले जब वो आए हैं हमारे बीच में, हज़ारों साल पहले जब वो आए हैं, तब वो हमारे जैसा ही शरीर धारण करके, हमारे बीच में हमारे जैसा ही रूप धारण करके आए हैं। उन्होंने कहा कि अगर हम अपने ओरिजिनल जो हमारा व्यक्तित्व है, जो हम रोशनी के बने हैं, उसी रूप में आते तो वहाँ का समाज हमें स्वीकार नहीं कर पाता। तो वो हमें हमारी बात सुने और स्वीकार करें, इसके लिए ज़रूरी था कि हम उन्हीं के जैसा रूप लेकर इस धरती पर आए।
आगे रा ने बताया कि वो जो सीरियस आकाशगंगा के निवासी मिलने आए थे चार्ली से, वो इसलिए नहीं आए थे कि वो उसे कोई हानि पहुंचाते, बल्कि वो उसे बताने आए थे। मतलब कुछ उसके अनुभवों से सीखने, समझने और कुछ उसे बताने कि जन्म से पहले उसने जनता की, लोगों की भलाई की इच्छा रखी थी, उनके लिए कुछ अच्छा करने की इच्छा रखी थी, लेकिन आज वो वैसा नहीं कर पा रहा है या नहीं कर रहा है। उस तक एक तरह से उसको उसका जो कार्य था, जिसको लेकर, भावना लेकर वो धरती पर आया था, वो याद दिलाने आए थे और कुछ उसके अनुभवों को जानने आए थे। रा ने बताया कि बेशक वो तीसरी डायमेंशन के थे, तीसरी घनत्वता के थे और तुम भी तीसरी डायमेंशन के हो, इसके बावजूद वो विकास के मामले में और अनुभव के मामले में तुमसे बहुत बहुत आगे थे। ऐसे समझ लीजिए एक ही क्लास है, बेशक से एक ही क्लास है, लेकिन फिर भी एक बच्चा वो है जो सौ में से सौ नंबर लेके पास होता है और एक बच्चा वो है जो सौ में से तैतीस नंबर के लिए भी रगड़ रहा है। बस ये फर्क था। बेशक हम दोनों ही तीसरी डायमेंशन के थे, वो प्लेनेट के निवासी, देखिए, लेकिन फिर वो कितने आगे हैं, तीसरी डायमेंशन के होते हुए भी वो हमसे कितनी आगे हैं। ये सारी जानकारी जो इन वीडियोस में आपको प्रदान की जा रही है, ये लॉ ऑफ वन इस नाम से एक पुस्तक है जिसमें कार्ला, डैनी और चार्ली, ये तीन व्यक्ति थे जिन्होंने मिलकर रा, जो कि एक सूर्य प्लेनेट के निवासी हैं, उनसे संपर्क किया था। इस चैनलिंग के द्वारा जो जानकारी प्राप्त की गई थी वो मैं आप सभी के साथ शेयर कर रही हूँ। और अगर आप सर्च करेंगे तो शायद आपको चार्ली का जो चैनल है वो आपको यूट्यूब पर भी मिल जाएगा और किस तरीके से कार्ला ने चैनलिंग की है वो भी आपको, वो वीडियोस भी आपको मिल जाएंगी। अगर आप नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए Amazon link से शॉपिंग करते हैं तो बिना एक भी पैसा खर्चे, बिना कोई धनराशि खर्चे भी आप इस ज्ञान कार्य में थोड़ा सा एक सहयोग दे सकते हैं। आप सभी पर परमात्म सौंदर्य, प्रेम और आनंद सदैव बरसता रहे। आप सभी दिव्य परम धाम में स्थान प्राप्त करें। जैसा कि हम।